Hey everyone, welcome back to YouTube channel Exam Beginner. उम्मीद आप लोगों की प्रिपरेशन सही चल रही होगी। देखिए UPSSSC PET का एग्जाम जो कि 18 सितंबर को आपका होने वाला है और इस समय इसके यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म भी लाइव चल रहे हैं जो कि आपके 23-24 जुलाई को तक रहने वाले हैं। जिस स्टूडेंट ने भी अभी तक अप्लाई ना किया वो अप्लाई कर ले। इस समय हमारे चैनल पर UPSSSC PET को लेकर रेगुलर क्लासेस देने की कोशिश की जा रही है। इससे पहले मैं आपको यहाँ पर चार पाँच सेशन में ये बता चुका हूँ कि आप हिस्ट्री को कैसे कवर करोगे, आप भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन टॉपिक को कैसे कवर करोगे। अब मैंने लास्ट डे यानी पिछले बीते दिन कल मैंने यहाँ पर एक प्रैक्टिस सेट वन लगाया था भारतीय इतिहास का, जहाँ पर हमने प्राचीन भारत में हड़प्पाकालीन सभ्यता से, बौद्ध धर्म से, जैन धर्म से, हमने गुप्त वंश से, मौर्य वंश से, इन सबसे हमने क्वेश्चंस कवर करने की कोशिश की थी। आज उसी का पार्ट सेकंड में यहाँ पे कंटिन्यू करने वाला हूँ। तो यहाँ पर भी हम कल की तरह काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेकर आए हैं, उनको आप वीडियो के एंड तक का जरूर देखिएगा। लेकिन जो स्टूडेंट्स चैनल पे पहले नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन भी प्रेस कर ले, ताकि जब भी कोई वीडियो UPSSSC PET regarding आए आपको उस चीज़ की इंफॉर्मेशन मिल जाए। तो देर न करते हुए आज का सेशन हम स्टार्ट कर लेते हैं। सो क्वेश्चन नंबर जो फर्स्ट है वो है हमारा यहाँ पर स्क्रीन पे आप देख सकते हो। क्वेश्चन ये है मिडिल हिस्ट्री से यानी मध्यकालीन भारत से आपका दीन ए इलाही की शुरुआत किसने की थी। आपसे पूछा गया है दीन ए इलाही, ये एक तरह का धर्म था, इसकी शुरुआत किसने की थी ये पूछा गया। अब पीईटी में आपसे इसी तरह के क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो इन सबको आप ध्यान से देख के चलना। दीन ए इलाही की जो शुरुआत की गई थी अगर आपको मालूम हो तो वो की थी अकबर ने। अकबर ने क्या था कि विभिन्न तरह के जितने भी धर्म थे उन सब पे चर्चा करने के लिए अकबर ने एक तरह की सभा बुलाई थी, जिसे सभा बोल सकते हो आप, वो बुलाई गई थी आपकी कहाँ पर, ये फतेहपुर में बुलाई गई थी। वहाँ पर अकबर ने इसके बारे में बातचीत की विभिन्न धर्म गुरुओं से और आखिरकार एक नए धर्म की शुरुआत की, क्योंकि वो किसी भी धर्म से संतुष्ट नहीं था। इस वजह से उसने एक नए धर्म की शुरुआत की। उस नए धर्म का नाम था दीन ए इलाही। ये सभी के लिए खुला हुआ था, अमीर बड़े छोटे कोई, कोई किसी धर्म से था, सब इसको ज्वाइन कर सकते थे, सब इसको अपना सकते थे। लेकिन बड़े जो अमीर लोग थे उन्होंने इसमें शामिल होने से मना कर दी थी और अकबर के समय में जो बीरबल थे वो सबसे पहले इस धर्म में शामिल हुए थे। तो यहाँ पर जो एग्जामिनर आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि दीन ए इलाही की शुरुआत किसने की थी, वो अकबर ने की थी। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है मध्यकाल में भारत आने वाले विदेशी यात्री इब्न बतूता कहाँ से आए थे। देखो मैंने कल भी आपको बताया था और आज भी मैं बता रहा हूँ कि जितने भी विदेशी यात्रियों ने भारत में भ्रमण किया था वो सभी इंपॉर्टेंट है और पीईटी के एग्जाम में एक विदेशी यात्री से क्वेश्चन जरूर आएगा, तो इसलिए जितने भी विदेशी यात्री है उनको आप क्लियर कर लेना, अच्छे से याद कर लेना। तो जो इब्न बतूता था ये कहाँ से आया था ये पूछा गया क्वेश्चन में, और ये आया था आपका कहाँ से, मोरक्को से, ऑप्शन नंबर सी।
सो जो बतूता यात्री था ये एक मुस्लिम यात्री था और ये मोरक्को देश से भारत आया था। और ये किसके शासनकाल में भारत आया था, ये क्वेश्चन हो सकता है। क्वेश्चन एग्जामिनर ये भी पूछ सकता है कि इब्न बतूता किसके शासनकाल में भारत आया था, तो ये मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में भारत आया था। और इसने अपने टाइम में एक बड़ी ही प्रसिद्ध बुक लिखी थी जिसका नाम था रिहल्ला। तो यहाँ पर दो तीन क्वेश्चन जो बनते हैं इब्न बतूता से, मैंने आपको बताया कि इब्न बतूता कहाँ से आया था, मोरक्को से आया था। ये एक मुस्लिम यात्री था और मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में आया था और इसकी जो प्रसिद्ध बुक थी वो रिहल्ला बुक थी। तो इस चीज़ को आप याद रखना। बीच में एक शॉर्ट ब्रेक लेके मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसी प्रकार के सभी इंपॉर्टेंट, जैसे कि मैंने इब्न बतूता के बारे में आपको बताया क्या-क्या चीज़ें थी, तो इसी तरह के सभी इंपॉर्टेंट NOTES हमने अपने PAID BATCH में भी चला रखे हैं। आपने सही सुना, इस समय हमारा एक PAID BATCH लाइव चल रहा है जहां पर हम आपको पूरा कंप्लीट पैकेज प्रोवाइड करा रहे हैं UPSSSC PET batch का, जिसमें आपके हम हंड्रेड सब्जेक्ट्स, हंड्रेड मार्क्स की पूरी तैयारी कराएंगे, जितने भी उसमें सब्जेक्ट है सबकी। यहाँ पर आपको यूट्यूब पे इसी तरह की वीडियो क्लासेस मिलती रहेगी, साथ ही में आपको पीडीएफ NOTES मिलेगी, जिस तरह से मैंने एक्सप्लेन किया आपको NOTES के बेस पे इंपॉर्टेंट MCQs क्वेश्चन मिलते रहेंगे, सारा ही इंपॉर्टेंट Current Affairs मिलेगा आपको, PRACTICE SET मिलेगी आपको क्वेश्चंस के बेस पे ताकि आप प्रैक्टिस कर सको, और FULL LENGHT TEST series मिलेगी ताकि आपको फुल लेंथ पेपर को फेस करने का कॉन्फिडेंस आप में बिल्ड हो सके। तो ये सारा पैकेज आपको इतने नॉमिनल प्राइस में है, हिंदी में ही अवेलेबल है और टाइम पे टाइम पे हम जब जरूरत पड़ रही है तो स्टूडेंट्स के साथ हम यहाँ पर जूम डाउट सेशन भी रख रहे हैं फेस टू फेस, ताकि उनके कोई भी डाउट हो वो क्लियर किया जा सके। ज्वाइन करने के लिए आप हमें इस WhatsApp नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हो। बाकी स्क्रीनशॉट को पोस्ट करके आप यहाँ पर सारी डिटेल चेक कर सकते हो। अब है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हो, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे यहाँ पर, बाजार नियंत्रण नीति किस शासक ने पेश की थी? बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी, क्योंकि यहाँ पर जितने भी आपके ऑप्शन है वे जितने भी शासक थे वो सारे ही इंपॉर्टेंट शासक थे, चाहे अलाउद्दीन खिलजी हो, जलालुद्दीन खिलजी हो, फिरोज शाह तुगलक हो और इल्तुतमिश हो, इन सबसे रिलेटेड कोई ना कोई क्वेश्चन आपको एग्जाम में जरूर मिलेगा। अब जो क्वेश्चन यहाँ पे पूछा है, ये क्वेश्चन पूछा है कि बाजार नियंत्रण नीति किस शासक ने पेश की थी अपने टाइम में, ये पूछा गया है। तो अगर आपने पढ़ा हो और आपको याद हो तो ये आपको जो पेश की थी ये की थी यहाँ पर अलाउद्दीन खिलजी ने। अलाउद्दीन खिलजी ने अपने शासनकाल में बाजार के अंदर बढ़ती महंगाई दरों को और जो वहां पर जो कर लिया जाता था, वो जो उसका संग्रह था, कर का कलेक्शन था, वो कम होता जा रहा था। इस वजह से रेट नियंत्रण करने के लिए बाजार में और कर संग्रह मेंटेन रखने के लिए जो टैक्स, अ, कलेक्ट किया जाता था उसको मेंटेन रखने के लिए बाजार नियंत्रण नीति को प्रस्तुत किया था किसने, अलाउद्दीन खिलजी ने। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर ए। अलाउद्दीन खिलजी के बारे में अगर आपको मैं एक दो बातें बताऊं तो यहाँ पर जो अलाउद्दीन खिलजी थे वो जो दामाद थे और या भतीजा कह लो आप जलालुद्दीन खिलजी के थे। और अलाउद्दीन खिलजी का जो समय स्टार्ट हुआ था यानी शासनकाल का, वो भारत के अंदर बारह सौ छियानवे से तेरह सौ सोलह चला। बारह सौ छियानवे सिंहासन पे बैठने के बाद अलाउद्दीन खिलजी ने अपने टाइम में गुजरात पे, मालवा पे, चित्तौड़ पे और भी बहुत सारी जगहों पर इसने अपनी विजय प्राप्त की। साथ ही साथ में अगर मैं बताऊं तो अलाउद्दीन खिलजी ने उत्तर पश्चिम जो भारत की सीमा थी उसको अपने अंडर में पूर्ण रूप से ले लिया था। तो ये अलाउद्दीन खिलजी का एक छोटा सा इंट्रोडक्शन था ताकि आपको यहाँ पर चीज़ें याद आ सके और कुछ याद रह सके। आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। पानीपत का तीसरा युद्ध किसके बीच हुआ था? देखिए आज का जो सेशन है और इसमें जो क्वेश्चंस है ना, ये बड़े इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मैं मानता हूं कि इनमें से कोई एक ना एक आधा क्वेश्चन आपको जरूर मिलेगा या इनसे जुड़ता हुआ इसी टाइप का क्वेश्चन जरूर आपको मिलेगा, तो इन्हें बहुत ध्यान से देखिए और बाकी लोगों में इस वीडियो को जरूर शेयर करें। अगर आपको ये सेशन अभी भी इस मोमेंट पर अच्छा लग रहा है तो तुरंत नीचे जाके ये लाइक बटन दबा दे। तो क्वेश्चन को देखते हैं, पानीपत का तीसरा युद्ध किसके बीच हुआ था? तो पानीपत का जो तीसरा युद्ध हुआ था वो आपको पता है कि वो अहमद शाह अब्दाली और मराठाओं के बीच हुआ था पानीपत के अंदर। ये जो अहमद शाह अब्दाली था ये एक अफगानी शासक था और इसने भारत में आकर आक्रमण करने स्टार्ट किए। जब ये बात आपके दक्षिण में मराठाओं को पता लगती है तो वो कूच करते हैं पानीपत की ओर और, और यहाँ पर आकर ये दोनों आपस में इनका झगड़ा होता है, यानी एक तरह से युद्ध होता है। तो ये जो समय काल था भारत का, ये समय काल था 1761 का, जब यहाँ पर अफगानी अहमद शाह अब्दाली ने भारत पर शासन करने के लिए अटैक किया था और पानीपत में मराठाओं ने आकर इसके साथ युद्ध किया था। युद्ध में क्या हुआ अंत में कि यहाँ पर इस युद्ध के अंदर मराठाओं का पतन हो गया और जो ये अहमद शाह अब्दाली था ये इस युद्ध को जीत जाता है और ये आखिरकार पानीपत पे विजय हासिल कर लेता है और साथ-साथ में ये पूरा उत्तर भारत को भी अपने अंडर में ले लेता है। आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे यहाँ पर, कुतुब मीनार का निर्माण किसने पूरा किया था? अब कुतुब मीनार से रिलेटेड एक क्वेश्चन जो है ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ऐसे और भी क्वेश्चन आ सकते हैं। अब कुतुब मीनार का निर्माण किसने पूरा किया था, इसका तो आंसर आपको पता ही होगा, लेकिन एक बार मैं ये बताऊं कि कुतुब निर्माण कराया किसने था, कुतुब मीनार का निर्माण कराना शुरू किसने किया था, तो वो कुतुबुद्दीन ऐबक ने किया था। और किसके याद में, एक सूफी संत थे, उन बहुत प्रसिद्ध सूफी संत थे उस समय के, उनकी याद में यहाँ पर कुतुबुद्दीन ऐबक ने कुतुब मीनार का निर्माण कराना शुरू किया था। तो वो सूफी संत थे आपके कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, इनकी याद में यहाँ पर कुतुबुद्दीन ऐबक ने इस कुतुब मीनार का निर्माण शुरू कराया था। और कब कराया था, ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में शुरू करवाया गया था ये निर्माण। और लेकिन दो या तीन वर्ष के बाद यहाँ पर कुतुबुद्दीन की मृत्यु हो जाती है बीमारी के कारण और ये काम बीच में रुक जाता है। कुछ ही मीनार बन पाती है और कुछ रह जाती है, लेकिन आखिरकार कई साल की उतार चढ़ाव के बाद ये इल्तुतमिश जाकर इसे पूरा संपूर्ण करता है कुतुब मीनार के कार्य को, और कुतुब मीनार बिल्कुल पूर्ण रूप से बनकर तैयार हो जाती है। ये बात होती है आपके यहाँ पर तेरह सौ छियासी ईस्वी की। तो जो है कुतुब मीनार का निर्माण किसने पूरा करवाया था? वो इल्तुतमिश ने करवाया था। ऑप्शन नंबर आपके यहाँ पर कौन सा सही है? सी सही है। आगे बढ़ते जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है हमारा अंतिम मुगल शासक कौन था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अंतिम मुगल शासक कौन था? तो अंतिम मुगल शासक था आपका यहाँ पर बहादुर शाह द्वितीय। ऑप्शन नंबर आपका सी, बहादुर शाह द्वितीय ने आपके 18 सितंबर अठारह ईस्वी में गद्दी संभाली थी, जब इसके पिता की मृत्यु हो गई थी और इसके पिता थे यहाँ पर अकबर द्वितीय। अकबर द्वितीय के बाद अठारह सौ सैंतीस में यहाँ पर बहादुर शाह द्वितीय ने गद्दी संभाली और अपना शासनकाल शुरू किया। इसने अपने शासनकाल में बड़ी कोशिश की यहाँ पर मुगल शासनकाल को बरकरार रखे हुए, लेकिन उस दौरान भारत में ब्रिटिश एम्पायर आ चुका था, ईस्ट इंडिया कंपनी कई सालों से वर्षों से चल रही थी, लेकिन ये उतना अपना वजूद नहीं बना पाया और कई वर्षों बाद 10-15 साल बाद रंगरूर भारत का जो एक छोटा सा क्षेत्र है वहाँ पर इनकी मृत्यु हो जाती है और वहाँ पर ये मान लिया जाता है कि भारत के अंदर से अब मुगल शासनकाल बिल्कुल रूप से ख़त्म हो चुका है। इस दौरान यहाँ पर अठारह सौ सत्तावन की क्रांति बहादुर शाह द्वितीय के सामने ही होती है उपस्थिति में, जहाँ पर जो विद्रोह करता थे अठारह सौ सत्तावन क्रांति में भारतीय जो थे उन्होंने क्रांतिकारियों ने एक समय पे बहादुर शाह को पूरे भारत का अंग्रेजों के विपक्ष में सम्राट घोषित किया था। तो यहाँ पर जो क्वेश्चन आपका एग्जाम में पूछ सकता है वो पूछ सकता है कि अंतिम मुगल शासक कौन था? वो बहादुर शाह द्वितीय था। वह किसकी मृत्यु के बाद उसने सिंहासन को या शासन को संभाला था? तो आप वहां पर बोल सकते हो अपने पिता की मृत्यु अकबर द्वितीय की मृत्यु के बाद संभाला था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे यहाँ पर, निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने सती प्रथा पर रोक लगाने की कोशिश की थी? भारत में उस समय सती प्रथा चलती थी मुगल शासनकाल में भी, तो उस पर रोक लगाने की यहाँ पर एक शासन ने यानी एक सुल्तान ने कोशिश की थी। वो कौन सुल्तान है वो बताना है। तो अगर आपको पता हो वो सुल्तान थे यहाँ पे मोहम्मद बिन तुगलक। मोहम्मद बिन तुगलक जो थे उनका जो शासनकाल था वो आपका 1325 ईस्वी से लेकर यहाँ पर 1351 ईस्वी तक चला। इस शासनकाल में इन्होंने एक सबसे बड़ी काम किया था, वो क्या था मोहम्मद बिन तुगलक ने कि दिल्ली जो राजधानी थी उसको स्थानांतरित करने की कोशिश की थी। यहाँ पर ये दिल्ली को शिफ्ट करके ले गए थे दौलताबाद तक। दिल्ली से ये शिफ्ट करके राजधानी को दौलताबाद ले गए थे और वहाँ पर भी इन्होंने एक प्रॉब्लम फेस की। प्रॉब्लम ये कि वहाँ पर पानी की और भी कई सारे मुद्दे थे, जिस वजह से इन्हें वापसी जो कैपिटल थी यानी जो राजधानी थी उसको वापसी इन्हें शिफ्ट करना पड़ा दिल्ली।
आखिर में कई वर्षों बाद इनकी मृत्यु हो जाती है। तो यहाँ पर मोहम्मद बिन तुगलक आपके वो शाह सुल्तान थे जिन्होंने सती प्रथा पर रोक लगाने की कोशिश की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे, हुमायूं नामा के लेखक कौन थे? हुमायूं नामा के लेखक यानी बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हो सकता है कि इस बार के एग्जाम में आपसे पूछ ले जाए। तो हुमायूं नामा के जो लेखक थे वो थे यहाँ पर आपका option number B Gulbadan Begum. Gulbadan Begum यहाँ पर आपके जो बहादुर शासक थे, क्या नाम था उनका? बाबर। बाबर की बेटी थी यहाँ पर गुलबदन बेगम, बहादुर की, बाबर की बेटी थी। और बाबर की बेटी ने अपने भाई, यानी जो उनका हुमायूं भाई था, उसके ऊपर इन्होंने यहाँ पर ये किताब लिखी थी, एक लेख लिखा था जिसका नाम था हुमायूं नामा। क्वेश्चन में नेक्स्ट देखते हैं। क्वेश्चन में नेक्स्ट है यहाँ पे गुरु नानक देव के तत्काल उत्तराधिकारी कौन थे? तत्काल उत्तराधिकारी के बारे में बात की, ये जो क्वेश्चन है आपका यहाँ पे सिख धर्म से लिया गया है। और अगर आपने ये पढ़ा हो तो आपको मालूम होगा कि गुरु अंगद देव जो थे वो यहाँ पर तत्काल उत्तराधिकारी बने थे आपके गुरु नानक देव के। इनके जो जन्म है वो एक हिंदू परिवार में हुआ था गुरु अंगद देव का, और बाद में इनकी मुलाकात होती है जो सिख धर्म के संस्थापक थे गुरु नानक देव, उनके साथ ही कई वर्षों तक रहते हैं, उनकी सेवा भाव में रहते हैं। तत्पश्चात बाद में इन्हें उनके बाद यहाँ पर गुरु नानक देव के बाद यहाँ पर तत्काल में उत्तराधिकारी बनाया जाता है सिख धर्म का, और ये दूसरे सिख धर्म गुरु होते हैं। साथ ही में जो इनका पीरियड होता है, समय पीरियड क्या था इनका, जो समय काल था इनका, वो था आपका यहाँ पर 1504 ईस्वी से पंद्रह सौ बावन ईस्वी तक ये अपने इस समय तक यहाँ पर सिख दूसरे सिख धर्म गुरु बने रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कुशल ग्रामीण प्रशासन के लिए प्रसिद्ध राजवंश कौन सा था? बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी आपका, अगर आपने पढ़ा हो तो इसका जो सही आंसर था, जो कुशल ग्रामीण प्रशासन था वो कौन से राजवंश में स्टार्ट हुआ था? वो शुरू हुआ था आपका यहाँ पर चोल वंश में। इसका जो आंसर है वो है चोल वंश। और चोल वंश अपने आप में एक वो वंश था जिसने दक्षिण भारत में पल्लवों को उखाड़ फेंका था। तो यहाँ पर जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो होगा आपका चोल। और मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर चोल वंश से रिलेटेड क्वेश्चन एग्जाम में पूछने की बहुत ही ज़्यादा पॉसिबिलिटी है, तो इसलिए चोल वंश टॉपिक को आप अपना अच्छे से क्लियर कर लेना। सो ये थी आज की हमारी यहाँ पर भारतीय इतिहास को लेकर प्रैक्टिस सेशन, जिसमें हमने पिछली क्लास में और आज की सेकंड क्लास में बड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को रिवाइज किया। और इस क्लास का जो मोटिव है वो है न सिर्फ आपका रिवीजन कराना और आपकी प्रैक्टिस कराना। ये आप भी देख सकते हैं क्वेश्चंस कितने अच्छे यहाँ पर लिए गए हैं। तो इसी तरह और भी अदर सब्जेक्ट्स की क्लास आती रहेगी। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, अगर चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो बेल आइकन प्रेस कर देना। और ये आज का सेशन अगर आपको सही लगा हो, अच्छा लगा हो, क्वेश्चंस भी सब कुछ, तो हमारी मेहनत को सफल बनाने के लिए आप इस लाइक बटन को प्रेस कर देना और बाकी लोगों में अपने दोस्तों को शेयर कर देना। अगर आपको आज के सेशन में कोई भी डाउट हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में आप मुझसे पूछ लेना। पीईटी एग्जाम की प्रिपरेशन को लेकर कोई भी डाउट हो किसी भी सब्जेक्ट का तो भी आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं।
बाकी यहाँ पर ये पीईटी बैच से रिलेटेड कोई भी आपकी क्वेरी हो तो आप हमें व्हाट्सएप के थ्रू या कमेंट बॉक्स में भी आके पूछ सकते हैं। मिलता हूँ आपको अगली क्लास में, तब तक का टिल then bye bye.